हेलो फ्रेंड अस्राम लेकुम लेकुम करता हूँ आपके अपने चैनल बजिश्बार लवर में उमीद है सब खेर इस रहोंगे और ठीक टाक होंगे आज की मरी वीडियो टोपिक है कि बर्स की डिवार्मिंग कैसे की जाती है उनको कौन सी मेडिसन दी जाती है जिससे बर्स क कमजोर होने लग जाता है उसकी सीने की हड़ी नुमाया होने लग जाती है और वो आश्ता श्ता कमजोर होते होते मर जाता है फिर भाई पूछता है यार मारे बर्स मार रहे हैं इसकी वज़ा क्या यार वज़ा यही है आप अपने बर्स की डिवार्मिंग करवा दिया करें गर्मियों में डिवार्मिंग करवाया करें सर्दियों में क्योंके ब्रीड आप ले रहे होते हैं ब्रीडिंग सीजन में डिवार्मिंग नहीं होती ठीक है उन भाईयों के लिए जो कहते हैं यह डिवार्मिंग आप सर्दियों में भी करवा सकते हैं नहीं भाई सर्दियों में जब आप ब्रीड ले रहे उससे तो आप डी वार्मिंग नहीं करवा सकते आप कोशिश यही करें कि बर्द के जब मट्कियां उतार लें उसके बाद आप इनकी डी वार्मिंग करवाएं तो आपको काफी फाइदा होगा क्योंकि अगर आप मट्कियां लगे रहें देंगे तो जैसे के बर्द मट्कियों में जाएंगे यह दुआई जो मैं आपको बताने लगूं यह उन्होंने खाई होगी तो यह जो मोशन करेंगे तो उसके जरी जो जड़ा से इम पैदा होंग मट्कियां मेरे तो मट्क देख सकते हैं मैंने सारी तौर ली है यह बट्स्राइव सारे स्धार्डमिंग करता दो इसके बाद सपाई करूंगा और यह जो केज आप देखें यह बड़ा सारा एक लूनी मेरी इसको पेंट भी करना है पेंट है सिर्फ जाली और यह लक्री को करना है सामने दिवार पर कोई पेंट नहीं करना क्योंके ना वक्त के साथ साना यह जाली जो है इसको जंग लाग रहा है तो इसको महफूस करना के वारे किसी का अमके नहीं रहेगे जाली और हमें कोई फाइदाने होगा तो पेंट लाजबी है पेंट आपको करवा लेना चाहिए बश के डिवार्मिंग के लिए कौन सी मैडिसनी बेससि ही और कौन सी मैड उसमेंई use कर्वाता हूं है मैं भी मेडिकल स्टोर से इजीलेए मिल जाएगी इसका यूज कैसे करवाना है आपने पहले तो अपने बर्स का पानी है वो रात को ठालेना है पानी देनाक है तो आपने एक लिटर पानी में दो टकन इसके डाल देने आदा तो इंशाथालब VIP के पेड़ो की रहे हैं वो फतम हो जाएंगे पर्डी सो बोस जो कम्जोर रहते हैं वह नहीं रहेंड और एक हैकर इसका फ्रमाड़ी करवाएं उमीद है आपको वीडियो अची लगी होगी वीडियो अची लगी तो को लाइक शेयर और मारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना खया रहें हमें द्वाओं में याद रहें अलाः अफेस